Hi friends, hello everyone. आप सब लोगों के लिए एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव video जो कि बहुत ही अच्छा video है। काफ़ी इन्फॉर्मेशन है इस video में, काफ़ी लोगों को बहुत कुछ इसमें से पता होगा और बहुत कुछ नहीं भी पता होगा। ये video ऐसा है जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी के काम का video है और काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग video है। तो चलिए शुरू करती हूँ। मैं आपको बताती हूँ इस video में है कि इसमें भारत के राष्ट्रीय प्रतीक और राष्ट्रीय चिन्ह हैं, जिसमें से काफ़ी कुछ आप लोग जानते होंगे, हो सकता है कुछ नहीं भी जानते हो। तो शुरू से लेकर एंड तक पूरे video को देखिएगा, अपने भारत के राष्ट्रीय प्रतीक और चिन्हों की जानकारी को हासिल करिएगा। तो दोस्तों, मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि जो पहली बार विजिट कर रहे हैं मेरे channel पे, तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Video पसंद आए तो share भी ज़रूर करिए और like भी करिए। तो चलिए शुरू करती हूँ मैं। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताऊं कि हर राष्ट्र की, यानी कि हर देश की एक पहचान होती है उसके राष्ट्रीय प्रतीकों से। हर देश का एक में कुछ ना कुछ ऐसे राष्ट्रीय प्रतीक बना दिए जाते हैं, डिसाइड कर दिए जाते हैं, उसी से उनकी पहचान होती है। विभिन्न देश के राष्ट्रीय प्रतीकों का अपना एक इतिहास होता है, व्यक्तित्व होती है, एक विशिष्टता होती है जिसकी वजह से उनको राष्ट्रीय प्रतीक बनाया जाता है। ऐसा कहना बिल्कुल भी नहीं गलत होगा कि भारत के राष्ट्रीय प्रतीक उसका प्रतिबिंबम होते हैं, यानी कि उसका रिप्रेजेंट करते हैं, उसकी पहचान होते हैं और दुनिया में भारत की अलग छवि बनाने में मदद करते हैं। ये दुनिया के सकारात्मक विशेषता को भी प्रदर्शित करते हैं। आपको इसमें ये भी दिखाया जाता है पॉजिटिविटी कितनी है। आइए इस video के माध्यम से भारत के राष्ट्रीय प्रतीक, उनका अर्थ इत्यादि के बारे में हम अध्ययन करते हैं। सबसे पहले है भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा। जी हाँ, ये है तिरंगा की फ़ोटो। जैसा कि सब जानते हैं, शायद ही कोई हो जो तिरंगे से वाकिफ़ ना हो। तिरंगा तो अपने देश की शान है, सभी उससे वाकिफ़ हैं। तो चलिए अब इसके बारे में कुछ देखते हैं। 22 जुलाई 1947 को भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को अपनाया था। ये डेट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, 22 जुलाई 1947 को। तिरंगे में समान अनुपात में केसरिया, सफ़ेद तथा हरे रंग की तिरंगे में पट्टियाँ होती हैं, क्षैतिज पट्टियाँ होती हैं। इसलिए भारत के राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा कहा जाता है। ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात जो होता है, रेशियो जो होता है, वो होता है टू इस टू थ्री। ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये दो क्वेश्चन जिससे आपके बहुत अच्छे बन सकते हैं। एक तो भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था, दूसरा इसका रेशियो क्या होता है, ये कई बार क्वेश्चंस में पूछा गया है। तो इसका रेशियो होता है टू इस टू थ्री का, लंबाई चौड़ाई का जो अनुपात होता है वो टू इस टू थ्री का होता है। इसमें सफ़ेद रंग की पट्टी के बीचों बीच गहरे नीले रंग का एक चक्र बना होता है। उससे भी एक क्वेश्चन बनता है कि उसमें कितनी तीलियां होती हैं, तो उसमें चौबीस तीलियां होती हैं। क्या आप जानते हैं कि यह चक्र सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है? ये भी क्वेश्चन आता है कि ये जो चक्र है ये कहाँ से लिया गया है? ये सारनाथ में स्थित अशोक के स्तंभ से लिया गया है। तिरंगे में केसरिया रंग जो है वो त्याग और बलिदान का प्रतीक है। सफ़ेद रंग जो है वो सत्य और शांति का प्रतीक है और जो पवित्रता का भी प्रतीक है और जो हरे रंग, हरा रंग है वो समृद्धि का प्रतीक है। तो I hope so आपको इसमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकल कर आ रहे हैं, सबसे पहले कि राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था भारतीय संविधान सभा ने, तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। दूसरा, इसमें तीन रंग आपको पता है, इनका ऑर्डर्स है केसरिया, सफ़ेद और हरा। और फिर इसका लंबाई चौड़ाई का अनुपात क्या होता है, दो इस टू दो अनुपात तीन। और इसमें जो पट्टी सफ़ेद रंग की होती है उसमें चक्र होता है, उसमें कितनी तीलियाँ होती हैं, चौबीस। और ये कहाँ से लिया गया है, ये सारनाथ में स्थित अशोक के स्तंभ से लिया गया है। केसरिया रंग किस चीज़ का प्रतीक होता है, त्याग और बलिदान का। सफ़ेद रंग होता है सत्य, शांति और पवित्रता का। हरा रंग होता है समृद्धि का प्रतीक। तो होप सो आपको भारतीय के राष्ट्रीय ध्वज जो तिरंगा है इससे रिलेटेड काफ़ी इन्फॉर्मेशन, काफ़ी अच्छी चीज़ें पता चल गई होंगी जो क्वेश्चंस में आ सकती हैं। अब देखते हैं अगला क्या है। अगला है भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ। अशोक स्तंभ आप देख रहे होंगे। अशोक स्तंभ भारत का राष्ट्रीय चिन्ह। अशोक स्तंभ मौर्य साम्राज्य के सम्राट अशोक द्वारा सारनाथ में बनवाए गए स्तंभ से लिया गया है। 26 जनवरी 1950 में इसे अंगीकृत किया गया था जब भारत गणराज्य बना। अशोक के स्तंभ शिखर पर देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। सत्यमेव जयते का मतलब है सच्चाई एकमात्र जीत, जो मुंडका उपनिषद पवित्र हिंदू वेद का भाग से लिया गया है। इस स्तंभ के शिखर पर चार शेर खड़े हैं जिनका पिछला हिस्सा स्तंभों से जुड़ा हुआ है। संरचना के सामने इसमें धर्म चक्र कानून का पहिया भी है। भारत का प्रतीक शक्ति, हिम्मत, गर्व और विश्वास को प्रदर्शित करता है। पहिए के हर एक तरफ पर एक अश्व और बैल बने हुए हैं। इसके उपयोग को नियंत्रित और प्रतिबंधित करने का कार्य राज्य प्रतीक की भारतीय धारा 2005 के तहत किया जाता है। तो काफ़ी कुछ आपको अशोक के स्तंभ के बारे में जानने को मिला होगा इसमें। ये 26 जनवरी 1950 को अंगीकृत किया गया था। ये जो सत्यमेव जयते है, सच्चाई एकमात्र जीत, ये कहाँ से लिया गया है? मुंडका उपनिषद से। इसमें इस स्तंभ के शिखर पर चार शेर खड़े हुए, पिछला हिस्सा खंभों से जुड़ा हुआ है और इसमें जो धर्म चक्र है वो कानून का पहिया भी है। भारत का प्रतीक शक्ति, हिम्मत, गर्व और विश्वास को प्रदर्शित करता है। और इसके एक तरफ, पहिए के एक तरफ पर, हर एक तरफ पर एक अश्व और बैल बने हुए हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग नॉलेज थी, इससे भी कई क्वेश्चंस आपके बनते हैं। अगला देखते हैं, भारत का राष्ट्रीय गान। जी हाँ, जनगण मन, जो कि हम अपने स्कूल में बचपन से असेंबली में ज़रूर सुनते आए हैं, गाते आए हैं, जनगण मन। इसके बारे में भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन है।
होप सो आप सबको अच्छे से याद भी होगा अपना राष्ट्रीय गान। 24 जनवरी 1950 में संवैधानिक सभा द्वारा भारत के राष्ट्रगान जन गण मन को आधिकारिक रूप से अंगीकृत किया गया था। ये आपका पहला क्वेश्चन बनता है कि ये कब संविधान सभा में, संवैधानिक सभा द्वारा भारत के राष्ट्रगान को आधिकारिक रूप से कब अंगीकृत किया गया था? 24 जनवरी 1950 को। रविन्द्रनाथ टैगोर जी द्वारा ये गाना लिखा, गान लिखा गया है। इसे पहली बार 27 दिसंबर 1911 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता सत्र में गाया गया था। ध्यान दीजिएगा आप लोग, इसको संवैधानिक सभा में 24 जनवरी 1950 को अंगीकृत किया गया है, लेकिन इसको पहली बार कहाँ पर गाया गया था? 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता सत्र में गाया गया था। संपूर्ण गीत या गान को गाने में बावन सेकंड का समय लगता है। हालांकि इसका लघु संस्करण पहली और अंतिम पंक्ति को पूरा करने में केवल 20 सेकंड का समय लगता है। तो ये है अपना राष्ट्रीय गान, काफ़ी अच्छा और बहुत ही इसमें इसमें देश के बारे में काफ़ी कुछ आ जाता है इस पूरे राष्ट्रगान में। ये लिखा गया था रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। इसको बावन सेकंड में गाया जाता है। पहली बार ये 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता सत्र में गाया गया था और इसको जो अंगीकृत किया गया 24 जनवरी 1950 को। अब देखते हैं अगला क्या है। भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार। भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है भारत रत्न। ये भारत रत्न का आप इसमें देख रहे होंगे, भारत रत्न जो दिया जाता है ये भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है। ये भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार और सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। भारत रत्न असाधारण कार्य करने वाले व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है। असाधारण कार्य करने वालों से मतलब जो कुछ हट के अलग, सबसे एक अलग काम करते हैं उनको किया जाता है, जो भारत का रत्न जिसके दिया जाता है। इनमें विज्ञान, कला, साहित्य, खेल और सार्वजनिक सेवा के क्षेत्र सम्मिलित होते हैं। इस पुरस्कार की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा की गई थी। जो इस पुरस्कार को प्राप्त करता है उसको मेडल दिया जाता है। तो ये भारत रत्न है जो कि अपने देश का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है। ये पहली बार दिया गया था 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा दिया गया था। इस पुरस्कार को प्राप्त करता है उसको मेडल दिया जाता है। ये विज्ञान, कला, साहित्य, खेल और सार्वजनिक सेवा के क्षेत्र में सम्मिलित होता है। अगला है भारत का राष्ट्रगीत। राष्ट्रगान आप जान चुके हैं, जनगण मन। छोटे बच्चे जो अभी फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड में काफ़ी कंफ्यूज होते हैं राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत में। तो जन गण मन हमारा राष्ट्रगान है, हमारा राष्ट्रगीत है वंदे मातरम। 1950 में वास्तविक वंदे मातरम के शुरुआत के दो छंद को आधिकारिक रूप से भारत के राष्ट्रगीत के रूप में अंगीकृत किया गया था।
वास्तविक वंदे मातरम में छह छंद हैं। इसको बंकिम चंद्र चटर्जी जी द्वारा बंगाली और संस्कृत में अठारह सौ बयासी में उनके अपने उपन्यास आनंद मठ में लिखा गया था। इस गीत को उन्होंने चिंसुरा में लिखा था। इसे पहली बार सन अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राजनीतिक संदर्भ में रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा गाया गया था। ये लिखा गया है बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा। इसको पहली बार राष्ट्रीय कांग्रेस के उन अठारह सौ छियानवे में रविन्द्रनाथ टैगोर जी द्वारा गाया गया था। इसके पहले दो छंद दिए गए थे, इसमें वास्तविक में छह छंद हैं। ये अपना है भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम। भारत का राष्ट्रीय पशु, सभी लोग जानते हैं भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। भारत के राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ या रॉयल बंगाल टाइगर को अप्रैल 1973 में घोषित किया गया था। 1973 मतलब 1973 में घोषित किया गया था। इसके शरीर पर चमक चमकदार पीली पट्टी होती है। ये बड़े आराम से वायुशिव के जंगलों में दौड़ सकता है और अत्यंत शक्तिशाली, मजबूती और भारत के गर्व का ये प्रतीक है। बाघों की अधिकतम उम्र होती है 20 साल। तेज फुर्ती और शक्ति के कारण बाघ को राष्ट्रीय का, भारत का राष्ट्रीय पशु माना गया है। इसका जंतु वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस है। अगला, भारत का राष्ट्रीय फूल कमल। भारत का राष्ट्रीय फूल कमल है, ये हम सभी लोग जानते हैं। इसके बारे में कुछ रोचक तत्व देखते हैं। कमल का वैज्ञानिक नाम नीलियम्बो न्यूसीफेरा है। इसे भारत के राष्ट्रीय फूल के रूप में अंगीकृत किया गया है। यह फूल भारत के पारंपरिक मूल्यों और सांस्कृतिक गर्व को प्रदर्शित करता है। ये उर्वरता, ज्ञान, समृद्धि, सम्मान, लंबी आयु, अच्छी किस्मत, दिल और दिमाग की सुंदरता को भी दिखाता है। इसका प्रयोग देश भर में धार्मिक अनुष्ठानों में आदि के लिए भी किया जाता है। जी हाँ, कमल का जो उपयोग है ये धार्मिक जब पूजा होती है, स्पेशली लक्ष्मी जी की जब पूजा की जाती है, दीपावली की पूजा में कमल के फूल को अधिकता मान दिया जाता है, इसको चढ़ाया जाता है। ये अपना भारत का राष्ट्रीय फूल है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है न्यूलिम्बो न्यूसीफेरा है और ये जो फूल भारत के पारंपरिक मूल्य, सांस्कृतिक गर्व को प्रदर्शित करता है। उर्वरता, ज्ञान, समृद्धि, सम्मान, लंबी आयु, अच्छी किस्मत, दिल और दिमाग की सुंदरता को भी ये दिखाता है। भारत का राष्ट्रीय फल आम। जी हाँ, भारत का राष्ट्रीय फल है आम। आम का वैज्ञानिक नाम मेंजीफेरा इंडिका है। इसको सभी फलों में राजा का दर्जा प्राप्त है। फलों का राजा किसे कहा जाता है? आम को। और यह भारत के राष्ट्रीय फल के रूप में भी अंगीकृत किया गया है। आम है राष्ट्रीय फल, इसका वैज्ञानिक नाम है मेंजीफेरा इंडिका।
भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? मोर, सभी को पता होगा। अब इसके बारे में कुछ जानकारी। भारतीय मोर को भारत के राष्ट्रीय पक्षी के तौर पर अंगीकृत किया गया है। ये पक्षी एकता के सजीव रंगों और भारतीय संस्कृति को प्रदर्शित करता है। ये सुंदरता, गर्व और पवित्रता को भी दिखाता है। भारतीय वन्यजीव की धारा 1972 के तहत संसदीय आदेश पर सुरक्षा प्रदान की गई है। हिंदू धर्म में इसे भगवान मुरुगा मुरुगा का वाहन माना जाता है, जबकि ईसाइयों के लिए ये पुनर्जागरण का प्रतीक है। भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी। भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। हॉकी को भारत का राष्ट्रीय खेल तब से माना जाता है जब से भारत ने ओलंपिक में हॉकी के खेल में लगातार छह स्वर्ण पदक जीते थे। भारत का राष्ट्रीय जलचर डॉल्फिन। गंगा की डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलचर पशु के रूप में अंगीकृत किया गया है। ये पावन गंगा की शुद्धता को प्रदर्शित करती है क्योंकि ये केवल साफ और शुद्ध पानी में ही जिंदा रह सकती है। जी हाँ, डॉल्फिन गंदे पानी में जिंदा नहीं रह सकती। इन्हें दुनिया के सबसे पुराने जीवों में से एक माना जाता है। इनको सुरक्षित करने के लिए अभ्यारण्य क्षेत्र संरक्षण कार्य शुरू हो चुका है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष काफ़ी लोगों को शायद नहीं भी पता हो। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष है वट वृक्ष। वट वृक्ष यानी कि बरगद का पेड़। बरगद के पेड़ को इंग्लिश में बैंयन ट्री कहते हैं। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद का पेड़ को माना जाता है। यह एकता और दृढ़ता का प्रतीक है। जिस प्रकार भारत के विभिन्न धर्म व जाति के लोग एक साथ निवास करते हैं, उसी प्रकार बरगद के पेड़ की शाखाओं पर छोटे या बड़े जंतु निवास करते हैं। इस वृक्ष को हिंदू धर्म में विशेष धार्मिक महत्व है और इसमें इसमें कई औषधि गुण भी पाए जाते हैं बरगद के पेड़ में। भारत का राष्ट्रीय मुद्रा, भारत की राष्ट्रीय मुद्रा रुपया है। आधिकारिक रूप से भारत के गणराज्य की करेंसी भारतीय रुपया ISO code INR Indian rupees है। इसके संबंधित मुद्दों को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नियंत्रित करता है। भारतीय रुपये को र देवनागरी व्यंजन और लैटिन अक्षर आर से चिन्हित किया गया है। 15 जुलाई 2010 में भारत सरकार द्वारा इसको जारी किया गया था, इस चिन्ह को आ, र और इंग्लिश वाला आर. 8 जुलाई 2011 को रुपए के चिन्हों के साथ भारत में सिक्कों की भी शुरुआत हुई थी। भारत की राष्ट्रीय नदी गंगा जी। जी हाँ, गंगा जी भारत की राष्ट्रीय नदी है। गंगा नदी भारत की सबसे लंबी और पवित्र नदी है, जो कि दो दो हज़ार पाँच सौ दस किलोमीटर के पहाड़ी घाटी और मैदानी इलाकों तक फैली हुई है। प्राचीन समय से ही हिंदुओं के लिए गंगा नदी का बहुत बड़ा धार्मिक महत्व रहा है। इसके पवित्र जल को कई अवसरों पर इस्तेमाल किया जाता है। गंगा की उत्पत्ति हिमालय में गंगोत्री ग्लेशियर के हिमक्षेत्र में भागीरथी नदी के रूप में हुई है।
अगला, भारत के राष्ट्रपिता। जी हाँ, भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी। महात्मा गांधी को भारत का राष्ट्रपिता माना जाता है। सबसे पहले 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस जी ने सिंगापुर रेडियो स्टेशन से संदेश प्रसारित करते हुए महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की हत्या के बाद देश को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने रेडियो पर भारत के लोगों से कहा कि राष्ट्रपिता अब नहीं रहे। तभी से महात्मा गांधी जी को भारत का राष्ट्रपिता कहा जाता है। भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का पूरा नाम था मोहनदास करमचंद गांधी। भारत का राष्ट्रीय दिवस स्वतंत्रता दिवस, गांधी जयंती और गणतंत्र दिवस। जी हाँ, भारत के राष्ट्रीय दिवस तीन हैं, स्वतंत्रता दिवस, गांधी जयंती और गणतंत्र दिवस, यानी कि 15 अगस्त, 2 अक्टूबर और 26 जनवरी। भारत के राष्ट्रीय दिवस के रूप में स्वतंत्रता दिवस, गांधी जयंती और गणतंत्र दिवस को घोषित किया गया है। 15 अगस्त को हर साल स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन 1947 में भारतीयों को ब्रिटिश शासन से आज़ादी मिली थी। 26 जनवरी 1950 को भारत को अपना संविधान प्राप्त हुआ था, इसीलिए इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर साल 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है क्योंकि इसी दिन गांधी जी का जन्म हुआ था। तो ये है भारत के तीन राष्ट्रीय दिवस, 15 अगस्त, 2 अक्टूबर, 26 जनवरी। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस, 2 अक्टूबर गांधी जयंती और 26 जनवरी गणतंत्र दिवस। भारत की राष्ट्रीय लिपि आधिकारिक लिपि देवनागरी लिपि है। जी हाँ, हिंदी। अनुच्छेद 343 एक के अनुसार देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को आधिकारिक भाषा कहा गया है। भारत की राजभाषा, भारत की राजभाषा हिंदी है। हम आपको ये बता दें कि भारत की कोई भी राष्ट्रीय भाषा नहीं है, हिंदी एक राजभाषा है। यानी राजभाषा वो होती है जो भाषा राजकाज अर्थात सरकारी कार्य के लिए उपयोग की जाती है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 343 के तहत हिंदी भारत की राजभाषा है। राष्ट्रभाषा का भारतीय संविधान से में कोई भी उल्लेख नहीं है। हालांकि 22 भाषाओं को भाषाओं को आधिकारिक दर्जा दिया गया है। जी हाँ, भारत की राजभाषा हिंदी है जो कि सरकारी कार्य या राजकाज के आ, में उपयोग की जाती है। राष्ट्रीय कैलेंडर, तो भारत का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है वो है साका कैलेंडर। काफ़ी लोगों को शायद नहीं पता होगा साका कैलेंडर। राष्ट्रीय कैलेंडर का दर्जा साका कैलेंडर को प्राप्त है। उन्नीस सौ सत्तावन में इसे कैलेंडर कमेटी द्वारा बनाया गया था, जिसे भारतीय पंचांग की मदद से तैयार किया गया है। इसमें हिंदू धार्मिक कैलेंडर के अलावा खगोल डाटा समय भी लिखित है।
राष्ट्रीय शपथ। राष्ट्रीय शपथ राष्ट्रीय शपथ को तेलुगु में पिदिमरी वेंकट सुब्बा राव द्वारा उन्नीस सौ बासठ में लिखा गया था। इसे 26 जनवरी 1965 से सभी स्कूलों में निर्धारित रूप से गाए जाने का प्रावधान बनाया गया है। जी हाँ, तो ये थे वो इम्पॉर्टेंट राष्ट्रीय प्रतीक, राष्ट्रीय चिन्ह जो कि हमारे भारत की शान, मान, पहचान, गर्व सब कुछ है। काफ़ी कुछ मैंने आपको उनका डिटेल में बताया, विद फोर Pictures मैंने आपको दिखाया। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कितना इन्फॉर्मेटिव लगा, कितना अच्छा लगा, ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी के लिए था ये वीडियो। ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक भी ज़रूर करिएगा और वीडियो शेयर भी अपने दोस्तों के साथ ज़रूर ज़रूर करिएगा। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks a lot friends, bye bye.